आपकी नज़रों ने समझा प्यार के काबिल मुझे, ये गाना आज भी लोगों के ओल्डisgold सॉन्ग की लिस्ट में ज़रूर होगा। इस गाने के बोल की तरह ही इसकी अदाकारा भी अपनी खूबसूरती के लिए जानी जाती थी। हम बात कर रहे हैं हिंदी सिनेमा की दिग्गज अदाकारा mala sinha की। mala sinha उन अभिनेत्रियों की लिस्ट में शामिल है जो अपनी प्रोफेशनल लाइफ से कहीं ज़्यादा अपनी पर्सनल लाइफ को लेकर हमेशा सुर्खियों में रही है। mala sinha के असली नाम के पीछे भी एक दिलचस्प किस्सा है और आज हम आपको एक्ट्रेस के असली नाम के साथ उनके लाइफ से जुड़ी कई अनसुनी बातें भी बताने जा रहे हैं और साथ ही उनके फिल्मी करियर से भी आपको रूबरू करवाएंगे। हिंदी सिनेमा के साठ के दशक की बेहतरीन अभिनेत्रियों में से एक mala sinha ने ब्लैक एंड वाइट स्क्रीन से लेकर कलरफुल पर्दे तक का शानदार सफर तय किया। उन्होंने किशोर कुमार, बलराज साहनी से लेकर धर्मेंद्र जैसे बड़े एक्टर्स के साथ कई हिट फिल्में दी है। किसी जमाने में खूबसूरती की मिसाल कहे जाने वाली mala sinha का जन्म ग्यारह नवंबर उन्नीस सौ छत्तीस को कोलकाता में हुआ था। उनके पिता बंगाली थे और मां नेपाली। mala sinha एक ईसाई परिवार से ताल्लुक रखती है। mala sinha का असली नाम आल्डा सिन्हा है, जो बहुत ही कम लोगों को मालूम है। mala sinha जब स्कूल जाती थी तो उनके दोस्त उन्हें डालडा कहकर पुकारते थे। वहीं mala sinha के माता-पिता उन्हें बेबी कहकर पुकारते थे, इसीलिए कई दोस्त उन्हें डालडा सिन्हा तो कई बेबी सिन्हा कहने लगे। mala sinha की मां ने बचपन में ही उनका नाम आल्डा से बदलकर माला रख दिया था। फिल्मों में अपनी एंट्री से पहले माला ने बतौर सिंगर रेडियो में काम किया। mala sinha देखने में बहुत ही सुंदर थी, इसकी वजह से उन्हें किसी ने फिल्मों में काम करने की सलाह दी और किसी के द्वारा दी गई सलाह के बाद mala sinha फिल्मों में काम करने का सपना लेकर मुंबई पहुंच गई। लेकिन अभिनेत्री mala sinha को यहाँ बहुत संघर्ष करना पड़ा। उस जमाने में mala sinha को एक निर्देशक ने काफी कुछ सुनाकर फिल्मों में हीरोइन बनने का सपना छोड़ने की सलाह दी थी। mala sinha के पिता अल्बर्ट सिन्हा बंगाल से थे और यही कारण था कि लोग उन्हें नेपाली भारतीय बाला भी कहते थे। उनकी मां नेपाल की रहने वाली थी और एक बार एक निर्माता के पास जब वे गई तो उस निर्माता ने उनसे कहा कि पहले शीशे में जाकर अपना चेहरा देखो, ऐसी भद्दी नाक को लेकर हीरोइन बनने का सपना देख के आई हो। लेकिन माला ने ऐसी बात सुनकर भी हार नहीं मानी। वह bollywood के बजाय बंगाली सिनेमा में अपना हाथ आजमाने पहुंची, जहां उन्हें भरपूर कामयाबी भी मिली।
इतना ही नहीं, उन्होंने नेपाली फिल्मों में भी काम किया है। mala sinha की पहली फिल्म भी बतौर चाइल्ड आर्टिस्ट बंगाली फिल्म जय वैष्णो देवी रही। खैर, ये बात तब की है जब mala sinha अपने शुरुआती करियर में बंगाली फिल्मों की एक जानी मानी अभिनेत्री बन गई थी। उसके बाद वो एक बंगाली फिल्म के सिलसिले में मुंबई पहुंची थी। यहाँ उनकी मुलाकात अपने ज़माने की मशहूर अभिनेत्री गीता बाली से हुई। गीता बाली ने ही mala sinha को निर्देशक केदार शर्मा से मिलवाया, जिन्होंने अभिनेत्री के करियर को आगे बढ़ाने में बहुत मदद की। और bollywood में पहली बार केदार शर्मा ने ही mala sinha को अपनी फिल्म रंगीन रातें से बतौर अभिनेत्री काम दिया। लेकिन उन्होंने पहचान साल उन्नीस सौ सत्तावन में आई गुरुदत्त और वहीदा रहमान स्टारर फिल्म प्यासा से मिली। गुरुदत्त की यह फिल्म मधुबाला के लिए लिखी गई थी, लेकिन वह फिल्म नहीं कर पाई। फिल्म प्यासा के बाद उन्होंने धूल का फूल, फिर सुबह होगी, हरियाली और रास्ता, गुमराह, जहां आरा, हिमालय की गोद में, आंखें, दो कलियां और मर्यादा सहित अनेकों फिल्मों में काम किया। बता दें कि mala sinha पचास, साठ और सत्तर के दशक की शानदार अभिनेत्रियों में से एक थी, जिन्होंने करीब चार दशकों तक फिल्मों में काम किया। उन्होंने bollywood के कई बड़े-बड़े कलाकारों के साथ काम किया और खूब नाम भी कमाया। वह अपनी प्रतिभा और खूबसूरती दोनों के लिए जानी जाती रही है और उनकी आखिरी bollywood फिल्म साल उन्नीस सौ चौरानवे में रिलीज हुई जिद थी। mala sinha अपने दौर की सबसे महंगी एक्ट्रेस के तौर पर मशहूर हो चुकी थी। उन्होंने साठ और सत्तर के दौर में कई ब्लॉकबस्टर फिल्मों में काम किया और करीब चार दशकों तक bollywood पर राज कर चुकी mala sinha के नखरे भी पूरी फिल्म इंडस्ट्री में मशहूर थे। mala sinha का उन दिनों इंडस्ट्री में बोलबाला ऐसा था कि वह हर फिल्म में अपनी शर्तों पर ही काम करती थी और उनकी शर्तें न मानी जाए तो वह सेट पर पहुंचने के बाद शूटिंग तक रुकवा देती थी। और आज हम आपको एक्ट्रेस से जुड़ा एक ऐसा ही किस्सा बताने जा रहे हैं। ये किस्सा साल उन्नीस सौ सत्तर में आई फिल्म गीत का है। फिल्म के निर्देशक और निर्माता रामानंद सागर थे और इस तथ्य का उल्लेख रामानंद सागर ने अपनी बायोपिक में किया है। दरअसल इस फिल्म की शूटिंग के दौरान एक छोटी सी चीज न मिलने की वजह से एक्ट्रेस mala sinha ने सेट पर बवाल मचा दिया था। और अब ये चीज क्या है ये जानकर तो आप भी हैरान हो जाओगे। दरअसल mala sinha को हमेशा ही सेट पर शूटिंग से पहले एक सेब चाहिए होता था और अगर उन्हें कभी किसी वजह से सेब नहीं मिला तो वह शूटिंग तक रुकवा देती थी। रामानंद सागर की फिल्म गीत के सेट पर भी अक्सर उनकी ये मांगें पूरी की जाती थी।
लेकिन एक दिन ऐसा नहीं हो सका और एक दिन सेब न मिल पाने की वजह से mala sinha पूरे दिन अपने मेकअप रूम में ही बैठी रही और बाहर तक नहीं निकली। उन्होंने डायरेक्टर और सभी एक्ट्रेस को सुबह से शाम तक इंतजार करवाया, लेकिन वह मेकअप रूम के बाहर नहीं निकली। आखिरकार थक हार कर जब फिल्म के निर्माता रामानंद सागर ने उनके पास जाकर इसकी वजह पूछी तो वह खुद हैरान हो गए। दोस्तों, यूं तो mala sinha ने अपने ज़माने के कई दिग्गज एक्टरों के साथ काम किया, लेकिन एक ऐसे भी एक्टर थे जिनके साथ वह कभी काम नहीं कर पाई। वह कोई और नहीं बल्कि bollywood के ट्रेजेडी किंग कहे जाने वाले एक्टर दिलीप कुमार थे। mala sinha की ये दिली इच्छा थी कि वह दिलीप साहब के साथ काम करे, लेकिन ऐसा कभी नहीं हो सका। हालांकि उन्हें दिलीप कुमार स्टारर फिल्म राम और श्याम में काम करने का मौका जरूर मिला था, लेकिन mala sinha के एक फैसले से वो मौका भी उनके हाथ से निकल गया। चलिए बताते हैं आखिर क्या हुआ था। दरअसल राम और श्याम फिल्म साल उन्नीस सौ सड़सठ में रिलीज हुई थी और इस फिल्म में एक्टर दिलीप कुमार, एक्ट्रेस वहीदा रहमान और एक्ट्रेस मुमताज नजर आई थी। mala sinha को इस फिल्म में कास्ट किया जा रहा था, लेकिन बाद में वह रोल अभिनेत्री मुमताज को दे दिया गया। अगर माला इस फिल्म में काम करती तो दिलीप कुमार के साथ यह उनकी पहली फिल्म होती, लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ। माला उनके साथ एक भी फिल्म नहीं कर पाई। दरअसल हुआ यूं था कि माला को फिल्म में शांता का रोल दिया जा रहा था, जिससे वे खुश नहीं थी। माला ये चाहती थी कि उन्हें वहीदा रहमान यानी अंजना का रोल दिया जाए। ये बात डायरेक्टर को मंजूर नहीं थी। उन्होंने mala sinha को बहुत समझाने की कोशिश की, लेकिन फिर भी बात नहीं बन पाई। आखिर में शांता का ये रोल अभिनेत्री मुमताज को दे दिया गया। इसी के साथ mala sinha के हाथ से दिलीप कुमार के साथ काम करने का ये मौका भी निकल गया। हालांकि साल उन्नीस सौ चौहत्तर में आई फिल्म फिर कब मिलोगी में दिलीप कुमार कुछ देर के लिए गेस्ट अपीयरेंस में जरूर नजर आए थे और इस फिल्म में mala sinha भी थी। हालांकि mala sinha ने जब फिल्म राम और श्याम देखी तो उन्हें मुमताज का रोल भी पसंद आया था और वह ये बात एक इंटरव्यू के दौरान कह भी चुकी है कि उस वक्त उन्हें वह रोल कर लेना ही चाहिए था। उन्हें आज भी दिलीप कुमार के साथ काम न करने का मलाल है। बता दें कि mala sinha ने bollywood में कई हिट फिल्मों में काम किया है, जिनमें मेरे हुजूर, हिमालय की गोद में, प्यासा, गुमराह, आंखें, मर्यादा, दो कलियां जैसी क्लासिक फिल्में शामिल है। वैसे तो mala sinha अपने सभी को स्टार्स के साथ काफ़ी अच्छे से रहती थी, मगर एक बार उन्होंने अभिनेत्री शर्मिला टैगोर को गुस्से में थप्पड़ तक मार दिया था। दरअसल ये घटना फिल्म हमसाया के सेट की है, जो साल उन्नीस सौ अड़सठ में रिलीज हुई थी। इस फिल्म में mala sinha और शर्मिला टैगोर लीड रोल में नजर आए थी और साथ में इनके साथ जॉय मुखर्जी भी थे। इस फिल्म की शूटिंग शुरू होने तक शर्मिला और माला काफ़ी अच्छी दोस्त थी, दोनों के बीच काफ़ी बनती थी। लेकिन जैसे जैसे शूटिंग आगे बढ़ रही थी वैसे वैसे इन दोनों ही अभिनेत्रियों का एक दूसरे से टकराव होने लगा। रिपोर्ट्स की माने तो शर्मिला और माला के बीच फिल्म के डायलॉग, गाने और कॉस्ट्यूम से लेकर सेट पर जल्दी पहुंचने तक को लेकर होड़ मची रहती थी और जिस वजह से जॉय मुखर्जी की ये कोशिश रहती थी कि ये दोनों एक दूसरे से दूर ही रहे। हालांकि जॉय मुखर्जी हर बार ऐसा नहीं कर पाते थे। जब भी किसी सीन में दोनों की ज़रूरत होती थी तब दोनों का आमना सामना होता था और किसी न किसी वजह से दोनों के बीच तू तू मैं मैं हो ही जाती थी। लेकिन एक दिन mala sinha और शर्मिला टैगोर के बीच विवाद इतना बढ़ गया कि mala sinha ने शर्मिला टैगोर को थप्पड़ जड़ दिया। मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो mala sinha और शर्मिला टैगोर के बीच किसी बात पर बहस हो गई थी और दोनों के बीच की लड़ाई इतनी ज़्यादा बढ़ी कि mala sinha ने शर्मिला टैगोर को जोरदार थप्पड़ मार दिया और ये सब कुछ इतनी जल्दी हुआ कि वहां मौजूद सब लोग सिर्फ देखते ही रह गए। कहा तो ये भी जाता है कि mala sinha और शर्मिला के बीच हाथापाई नहीं बल्कि गाली गलौज तक हो गई थी। हालांकि इस विवाद में कितनी सच्चाई है यह तो mala sinha और शर्मिला टैगोर ही जानते हैं। अभिनेत्री mala sinha ने सोलह मार्च उन्नीस सौ अड़सठ को अपने नेपाली दोस्त चिदम्बर प्रसाद लोहानी से शादी की थी और इस शादी से उन्हें एक बेटी है जिसका नाम है प्रतिभा सिन्हा। माला और चिदम्बर दोनों की प्रेम कहानी भी नेपाल में ही शुरू हुई थी। इसके साथ ही उनकी शादी bollywood की सबसे यादगार शादियों में से एक रही है। दरअसल बहुत कम लोगों को ये बात मालूम होगी कि नेपाल की रहने वाली mala sinha ईसाई थी, इसीलिए उनके पिता की ये दिली इच्छा थी कि उनकी बेटी की शादी चर्च में हो। तब माला ने अपने पिता की इच्छा पूरी करने के लिए मुंबई के एक गिरजाघर में शादी की और इस शादी से पहले माला चिदम्बर संग कोर्ट मैरिज कर चुकी थी।
इसीलिए चर्च में उनकी दूसरी बार शादी हुई थी। और गजब की बात तो ये रही कि दो बार शादी होने के बाद भी उनके पति के परिवार को संतुष्टि नहीं थी। चिदम्बर के घर वालों ने माला के सामने ये शर्त रखी कि जब तक बहू सात फेरे नहीं लेगी तब तक उसका गृह प्रवेश नहीं होगा। तो उसके बाद इनकी शादी एक बार फिर से हिंदू धर्म के मुताबिक रचाई गई। इस तरह mala sinha ने एक ही शख्स से तीन बार शादी की। बता दें कि आजकल ये बातें कॉमन सी हो गई है, लेकिन साठ के दशक के ज़माने में ये बात काफ़ी हैरानी भरी थी। इसीलिए mala sinha की शादी एक यादगार शादी मानी जाती है। माला और चिदम्बर की बेटी प्रतिभा ने भी अपनी मां की तरह bollywood में करियर बनाना चाहा और कुछ फिल्मों में वह दिखाई भी दी। हालांकि mala sinha की बेटी प्रतिभा पर्सनल लाइफ और प्रोफेशनल लाइफ को बैलेंस नहीं कर पाई और कुछ ही फिल्मों के बाद वह पर्दे से गायब हो गई। प्रतिभा अपने करियर के शुरुआती दिनों में ही संगीतकार नदीम शेफी के प्यार में पड़ गई थी। mala sinha इस रिश्ते के खिलाफ थी और इसका कारण ये था कि नदीम पहले से ही शादीशुदा थे। उस दौरान नदीम और प्रतिभा के रिश्ते भी काफी सुर्खियों में रहे। mala sinha अपनी बेटी प्रतिभा पर बंदिशें लगाती तो वह नदीम से छुप छुप कर मिलती थी। प्रतिभा ने साल उन्नीस सौ बानवे में आई फिल्म महबूब मेरे महबूब से डेब्यू किया था। इसके बाद प्रतिभा ने दिल है बेताब, मिलिट्री राजा, तू चोर मैं सिपाही, कल की आवाज, पोकिरी राजा जैसी फिल्में की है। वे साल उन्नीस सौ छियानवे में आई आमिर खान की सुपरहिट फिल्म राजा हिंदुस्तानी में एक स्पेशल डांस में दिखी थी, जिसे काफ़ी पसंद किया गया था। और आखिरी बार साल दो हज़ार में आई ले चल अपने संग में वह नजर आई थी। बाद में प्रतिभा सिन्हा ने नदीम पर किडनैपिंग का आरोप लगा दिया था और वहीं नदीम ने एक इंटरव्यू में कहा था कि माँ और बेटी मिलकर उनके साथ गेम खेल रही है। यह सब के बाद प्रतिभा ने इंडस्ट्री और मीडिया से दूरियां बना ली। रिपोर्ट्स के मुताबिक प्रतिभा अपनी मां mala sinha के साथ मुंबई के बांद्रा स्थित घर में रहती है।